नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो देखिए, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से जो है यहाँ पे आपकी वैकेंसी निकाली गई है JUNIOR EXECUTIVE के लिए। तो इसमें देखिए टोटल जो है आपके 368 टोटल पोस्ट है इसमें। तो आप लोग जो है यहाँ पे पीडीएफ को डाउनलोड करके इसमें डिटेल इन्फॉर्मेशन आप लोग देख सकते हैं इसके रिगार्डिंग। तो देखिए जैसे ही आप इस पीडीएफ को ओपन कीजिएगा तो इसमें जो है आपको पूरा डिटेल में नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे रिगार्डिंग ईच एंड एवरी जो कि आपका यहाँ पे रिगार्डिंग आपका वैकेंसी से रिलेटेड है। तो देखिए यहाँ पे जो वैकेंसी आपकी निकाली गई है तो इसमें बहुत सारे आपके हैं। तो पहला आपका इसमें that is MANAGER का, जो कि फायर सर्विस के लिए है। तो इसमें देखिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन आपका that is B B Tech degree आपका होना चाहिए फायर इंजीनियरिंग या मैकेनिकल इंजीनियरिंग ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में। लेकिन इसके लिए जो 5 ईयर का एक्सपीरियंस आपको चाहिए एग्जीक्यूटिव कैडर में आपका होना चाहिए। और इसकी जो टोटल वैकेंसी है तो वो आपका 11 है। लेकिन यहाँ पे देखिए जो मेन आपका इसमें वैकेंसी है जो कि, अ, सभी के लिए है तो वो है आपका इसमें that is JUNIOR EXECUTIVE का, जो कि एयर ट्रैफिक कंट्रोल के लिए है। तो इसके लिए देखिए जो आपसे क्वालिफिकेशन आपसे मांगी गई है तो that is है कि bachelor degree of 3 years in science, वो आपका बीएससी में यानी कि बीएससी आपका होना चाहिए विद फिजिक्स और एंड फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स आपका ये होना चाहिए कंपलसरी। और यहाँ पे और करके आपका दिया हुआ है कि बैचलर डिग्री इंजीनियरिंग में आपका होना चाहिए, किसी भी डिसिप्लिन में आपका होना चाहिए। यहाँ पे ये जरूरी नहीं है कि आपके पास मैकेनिकल, सिविल या किसी भी ब्रांच से आपका इंजीनियरिंग हुआ हो तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें कि फिजिक्स और मैथमेटिक्स है ये दो सब्जेक्ट मतलब कि आपका कोई भी सेमेस्टर करिकुलम में ये दो सब्जेक्ट होने चाहिए, तो कोई भी इसे अप्लाई कर सकता है। और वैसे भी फिजिक्स और साथ में जो आपका यहाँ पे मैथमेटिक्स है तो ये तो रहते ही है फर्स्ट ईयर या फिर जो सेकेंड ईयर रहते हैं उनमें। तो इसमें देखिए कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे एसेंशियल एक्सपीरियंस नहीं मांगी गई है इसके लिए। तो इसका जो टोटल वैकेंसी है आपका that is 264 vacancy है इसकी, जो कि काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पे कैटेगरी वाइज भी सीट्स की डिवीजन की गई है। इसके अलावा देखिए नीचे आपका यहाँ पे दिया हुआ है JUNIOR EXECUTIVE का, जो कि एयरपोर्ट ऑपरेशन के लिए है। तो इसमें भी देखिए जो है आपका इसमें जो मांगी गई क्वालिफिकेशन तो वो है आपका graduate in science and MBA, यानी कि साइंस और साथ में एमबीए और 2 इयर्स का ड्यूरेशन का आपका होना चाहिए, या तो फिर बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग में आपका होना चाहिए। तो इसमें भी देखिए कोई आपसे एक्सपीरियंस नहीं मांगी गई है। तो टोटल इसमें देखिए 83 वैकेंसी है इसकी। और वहीं पे JUNIOR EXECUTIVE TECHNICAL के लिए तो इसमें देखिए आपके बी बी टेक डिग्री आपसे मांगा गया है that is in mechanical या फिर ऑटोमोबाइल में आपसे मांगी गई है। तो इसकी जो टोटल वैकेंसी है तो वो आपका 8 है इसमें, इसमें भी कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगी गई है आपसे। और वहीं पे देखिए एज लिमिट की हम बात करते हैं तो देखिए आपका जो MANAGER का है तो इसके मैक्सिमम एज लिमिट 32 ईयर रखी गई है इसके लिए। और JUNIOR EXECUTIVE जो आपका है तो वो है इसमें मैक्सिमम एज 27 ईयर्स रखी गई है इसकी, जो कि आपका 30/11/2020 को एज काउंट किया जाएगा। और वहीं पे देखिए जो रिलैक्सेशन भी दी गई है ये इसका यहाँ पे जैसे प्रोविजन रहते हैं गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग, तो जैसे इसमें आपका दिया हुआ है 5 ईयर जो रहता है आपका that is S T S C के लिए, और 3 ईयर्स ओ बी सी के लिए जो नॉन क्रीमी लेयर के स्टूडेंट है उनके लिए ये रिलैक्सेशन रखी गई है।
और यहाँ पे देखिए जो आपका यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करने का जो डेट आपका है तो ये पंद्रह बारह दो हज़ार बीस है इसका। पंद्रह दिसंबर से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और लास्ट डेट इसकी है चौदह एक दो हज़ार इक्कीस तक है आपका अप्लाई करने का लास्ट डेट इसका है। और जो टेंटेटिव जो डेट रहेगा ऑनलाइन एग्जामिनेशन का जो कि डिसिप्लिन वाइज रहेगा तो ये जो है आपको बाद में अनाउंस कर दिया जाएगा। तो जब भी आएगा तो हम आपको इसके बारे में रिगार्डिंग जो है वीडियो बना देंगे इसके रिगार्डिंग। और वहीं पे देखिए जो एमुलमेंट्स यानी कि जो सैलरी आपका रहेगा इसमें, तो जो सीटीसी आपका है that is manager के लिए तो वो अराउंड एटीन लैक्स रहेगा अप्रॉक्सीमेटली। और जो JUNIOR EXECUTIVE है तो उसका अराउंड ट्वेल्व लाख अप्रॉक्सीमेटली रहेगा आपका। और वहीं पे देखिए एप्लीकेशन फ़ी की हम बात करते हैं तो यहाँ पे वन थाउजेंड रुपी रखी गई है एप्लीकेशन का आपका जो कैंडिडेट होंगे। और बाकी जो एस टी एस सी या फिर जो फीमेल कैंडिडेट है तो उन लोग को सिर्फ यहाँ पे वन सेवेंटी रुपीज़ पे करनी है। और यहाँ पे देखिए जो ऑनलाइन टेस्ट आपका रहेगा तो ये बाइलिंगुअल रहेगा आपका हिंदी और इंग्लिश में। तो यहाँ पे देखिए डिटेल में अभी नहीं दी गई है कि आपका जो है पेपर का पैटर्न किस तरीके का रहेगा, तो वो जब भी होगा तो हम आपको जो है बता देंगे। और जो पुराना पैटर्न रहा है तो उसके बेसिस पे भी जो है हम आपको बता देंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो चलिए यदि आपका और भी कोई डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट करना।